नमस्का टेक्निकल हेल्पिंग केशो चैनल में आपका स्वागत हैं आज मैं आपको बिहार बिजली स्मार्ट मीटर एप में लोगिन कैसे होगा इसकी पूरी जनकारी देने वाला हूँ वीडियो को आंद तक आप जरूर देखें अब मैं आपको ओनलाइन रेजिस्टेशन करके दिखा रहा हूँ आप हमारे राइट साइट के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं सबसे पहले हमें बिहार बिजली स्मार्ट मीटर एप को डाउनलोड करना होगा चोकि हम कर रखेंगे इसको ओपें करेंगे बिहार बिजली स्मार् अब उसके बाद मोबाईल नंबर वह डालेंगे जो आपका रजिस्टर मोबाईल नंबर है जो बिजली बिल में दिया हुआ है अगर दूसरा कोई नंबर डालेंगे तो फिर वह वह वैलिड नहीं होगा आपका लोगिन नहीं हो पाएगा इमेल एड्रेस यहां ऑप्शनल है तो आप डाल भी सकते नहीं इसके बाद नेक्स्ट का उप्शन है उसका सेलेक्शन करेंगे और उसके बाद देखेंगे आपका नाम एड्रेस सब दिखेगा यहां पासवर्ड का उप्शन मिल रहा है तो यहां कुछ भी अपना पासवर्ड लिख सकते हैं जो कि अल्फा नुमेरिकल में होना चाहिए यानि कि लेटर और नंबर दोनों में और उसके बाद फिर कंफर्म पासवर्ड का उप्शन है वहां भी आपको सेम लिखना होगा जो आपने ऊपर पासवर्ड लिखा है उसके बाद आई एगरी का यहां पर आपको एक कॉलम बना हुआ है उसक अभी-कभी OTP आने में कुछ समय भी लग जाता है तो इसके लिए आपको वेट करना होगा चुकि सर्वर डाउन होता है या टेक्निकल कुछ इशू होता है जिसकी वज़से कुछ समय लग जाता है जैसा कि अभी हमारे पास OTP आ चुका है अब हम इसमें OTP इंटर करने वाल के लिए जैसे अथे छूर्भ पाश्वर्ट प्रेट किया था वह डालकि शाइन करेंगे यह यह पूरा पेज खुल जाएगा जिसमने आप पूरा पेज खुल जाएगा जिसमें आप करेंट बैलेंस दे सकते हैं लाइट कटा या चालू है यह सब देख सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर सस्क्राइब और बेल आइकोन को जरूर दबाए ताकि और भी इसी तरह की वीडियो आप तक पहुंचती रहें धन्यवाद